आप सबों को प्रभु यीशु मसीह के मधुर और सामर्थी नाम में जय मसीह की। हम खुदावंद का धन्यवाद करते हैं कि इस 2023 वर्ष के अंतिम दिनों में परमेश्वर ने फिर से अपना वचन बांटने के लिए हमें ये अवसर दिया है कि हम परमेश्वर का वचन सुन सकें, ग्रहण कर सकें और उस पर अमल कर सकें। खुदावंद के प्यारे बच्चों, जिस तरीके से आप सबको पता है कि हम 2023 वर्ष के अंतिम दिनों में, अंतिम पलों में, अंतिम समय में चल रहे हैं, तो परमेश्वर के आत्मा ने बताया कि इस 2023 वर्ष के अंतिम समय में हमें क्या-क्या करना चाहिए। सो, आइए हम सीख करके चलेंगे इस छोटे से वचन के जरिए, छोटे से समय में हम सीख करके चलेंगे कि हमें इन दिनों में, यानी कि 2023 वर्ष जब जाने वाला है, हम सब उसको बाय बाय कहने वाले हैं और नए साल का हम स्वागत करने वाले हैं। उससे पहले हमें क्या कार्य करने चाहिए। तीन काम परमेश्वर के आत्मा ने मन में डाले कि ये तीन काम हमें अवश्य करने चाहिए। कब? जब हम इस पुराने साल में हैं, पुराने साल के अंतिम दिनों में हैं, तो हमें तीन काम अवश्य करने चाहिए। पहला काम, हमें परमेश्वर का धन्यवाद देना चाहिए। हो सकता है ये 2023 का साल आपके लिए बड़ा पीड़ादायक हो, आपके लिए बड़ा दुखदायक हो, आपको बड़ी परेशानी देने वाला हो, हो सकता है आपको अपने से बिछोड़ा देने वाला हो, हो सकता है आपको कई तरीके की बीमारियों से ये घिरा हुआ साल लगे, हो सकता है कई प्रकार की ऐसी विपरीत परिस्थितियां आपके अंदर आई हों, आपके घर में आई हों, आपके जीवन में आई हों। हो सकता है उसको आप बर्दाश्त भी करने के योग्य नहीं थे, पर फिर भी परमेश्वर ने 2023 वर्ष में जैसा भी बीता हमें संभाला, हमें हर परेशानी से, हर चिंता से, हर समस्या से परमेश्वर ने हमें आज़ाद करके रखा, बचा करके रखा। हमें परमेश्वर का धन्यवाद करना चाहिए। बाइबल ऐसा बताती है कि हमें हर बात के लिए अपने जीवित परमेश्वर को धन्यवाद कहना चाहिए। जी हाँ, खुदावंद के प्रिय लोगों, आपके लिए 2023 का साल अच्छा गुजरा या बुरा गुजरा, परेशानी वाला गुजरा या चिंता वाला गुजरा, या बड़ा खुशहाली वाला गुजरा या बड़ा कष्टदायक हुआ, फिर भी हमें अपने जीवित परमेश्वर को धन्यवाद की भेंट चढ़ानी चाहिए, उसका शुक्रिया अदा करना चाहिए कि हम अच्छे नहीं थे, फिर भी परमेश्वर हमारे साथ अच्छा रहा कि हमें पूरे साल भर में संभाल के रखा और हर परिस्थिति में परमेश्वर ने हमें दृढ़ करके रखा, खड़ा करके रखा, मजबूत करके रखा। सो हमें परमेश्वर का धन्यवाद करना चाहिए। हालेलुया। दूसरा काम हमें क्या करना चाहिए? दूसरा काम हमें ये करना चाहिए कि जब हम इस साल के अंतिम दिनों में हैं, हो सकता है इस साल में हम अच्छे पति नहीं बन पाए, अच्छी पत्नी नहीं बन पाए, अच्छे भाई नहीं बन पाए, अच्छी बहन नहीं बन पाए और परमेश्वर के हम सच्चे और अच्छे बेटे और बेटियां नहीं बन पाए।
तो इस साल के अंतिम दिनों में हमें परमेश्वर को ये कहना है कि परमेश्वर मुझे ऐसा फजल दीजिए ताकि मैं पुरानी बातों को भूल जाऊं जो मेरे लिए दुखदायक थी, जो मेरे लिए पीड़ा देने वाली थी, जो लोग मुझे पीड़ा देने वाले थे। मैं उन सारी बातों को, उन सारे लोगों को, उन सारे लोगों के तानों को मैं अपने मन से, अपने हृदय से, अपने दिल से पूरी तरह से मिटाने वाला बन जाऊं। सो इस बात के लिए परमेश्वर का वचन यशायाह 43 अध्याय उसकी 18 आयत में हमें यूं बताता है, लिखा है कि अब बीती हुई घटनाओं का स्मरण मत करो, ना प्राचीन काल की बातों पर मन लगाओ। जी हाँ खुदावंद के प्रिय लोगों, अगर आप परमेश्वर के सच्चे और अच्छे भक्त हैं तो आपको पुरानी बातों को बिल्कुल भी याद नहीं करना चाहिए। पुरानी बातें, पुराने लोग जिन्होंने आपको दुख दिया, जिन्होंने आपको तकलीफ दी, जिनसे आपका बिछोड़ा हुआ, उन सारी बातों को आपने भूलना है और ऐसे लोगों से आपने मेल मिलाप रखना है, ऐसे लोगों से आपने मेल मिलाप करना है। सो बाइबल हमें सिखाती है कि मेल मिलाप कराने वाले बनो, मेल मिलाप करने वाले बनो। सो बेशक ये दुनिया, ये दुनिया के लोग काफ़ी बार हमें कई बातों के लिए दुख देते हैं, तकलीफ़ देते हैं, समस्या में डालते हैं, पर हमें इस साल के अंतिम दिनों में उन लोगों से मिल करके, उन लोगों से बातचीत करके वो सारी की सारे जो मनोमुटावों को दूर करना है और उनसे अपनी सारी बातों के लिए क्षमा मांगनी है, माफ़ी मांगनी है कि अगर मेरी बातों से, मेरी आदतों से, मेरे कामों से, मेरे जीवन से अगर आपको ठोकर लगी है तो मैं हाथ जोड़ के आपसे माफ़ी माँगता हूँ, माफ़ी मांगती हूँ। कृपया करके आप मुझे क्षमा करें, क्योंकि मैं इन सारी पुरानी बातों को नए साल में प्रवेश करवाना नहीं चाहता। हालेलुया। सो पहला हमें धन्यवाद करना है, दूसरा हमें उन लोगों से मिलकर अपनी उन सारी बुराइयों के लिए, अपनी उन सारी गलतियों के लिए, अपनी उन सारी जो भी ऐसी आदतें थी जिसके लिए किसी को ठोकर लगी है, उनसे मिल करके क्षमा मांगनी है, माफ़ी मांगनी है और मेल मिलाप करना है। अभी हम सीखेंगे तीसरा और ख़ास पॉइंट। तीसरा पॉइंट है, हमें परमेश्वर के समक्ष अपने पापों को कबूल करना है। बाइबल नीति वचन 28 अध्याय उसकी 13 आयत में कहती है कि जो अपने अपराधों को मान लेता और छोड़ भी देता उस पर दया की जाएगी। जी हाँ खुदावंद के प्रिय लोगों, अगर आप अपने ऊपर परमेश्वर की दया को चाहते हैं तो पहला आपने परमेश्वर के सामने अपने पापों को कबूल करना है, अपने पापों को मानना है और दूसरा उसको छोड़ने का प्रण करना है। इस संसार में कोई भी व्यक्ति परफेक्ट नहीं है। इस संसार में कोई भी व्यक्ति ऐसा सिद्ध नहीं है जो अपने मुख से ये कहे कि मैंने कभी भी किसी भी समय कोई पाप किया ही नहीं।
अगर कोई ऐसा व्यक्ति कहता है कि मेरे मुंह से, मेरे कानों से, मेरी बोलबानी से, मेरे जीवन से किसी को ठोकर नहीं लगी, या कोई मैंने ऐसा गलत काम नहीं किया, या कोई भी ऐसी बुराई नहीं करी कि जिससे परमेश्वर का आत्मा मेरे से दुखी हुआ हो या परमेश्वर का आत्मा मुझसे नाराज हुआ हो, तो वो व्यक्ति झूठा है। हालेलुया। बाइबल में संत पौलुस भी इस बात को कबूल करते हैं कि मैं सबसे बड़ा पापी हूँ। हालेलुया। और बाइबल ऐसा बताती है कि प्रभु यीशु मसीह इस जगत में पापियों का उद्धार करने आया। अगर कोई व्यक्ति ये कहता है कि मैं पापी हूँ ही नहीं, मैंने पाप किए ही नहीं, तो वो व्यक्ति झूठा है। और सच पूछिए तो प्रभु यीशु मसीह उसके लिए उद्धारकर्ता बन के आया ही नहीं, क्योंकि बाइबल हमें स्पष्ट बताती है कि प्रभु यीशु मसीह जगत के पापियों का उद्धार करने के लिए आया। हालेलुया। सो परमेश्वर इस छोटे से वचन के जरिए आप सबको बहुत बरकत और आशीष दे। इस वचन पर खुद भी चलें और दूसरों को भी चलाएं ताकि खुदावंद की आशीषें और बरकतें अपने जीवन में हासिल करें। सबको जय मसीह की। सलाम। हमें हमें।